गाइस हम लोग निकल रहे हैं सुबह को Meghalaya टूर के लिए। Meghalaya में बहुत सारा सुंदर सुंदर एरिया है, जगह है, उस सारे जगह में हम लोग जाएंगे। तो आप लोग वीडियो के साथ बने रहिएगा। आज की जो टूर होगी वो है शिलोंग से हम लोग Nongjrong चलेंगे। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए।
हम लोग पूजा के वेकेशन में शिलोंग के लिए निकल पड़े हैं। अभी सुबह सात बज गए हैं, हम लोग निकल गए ऑलरेडी। तो पहले हम गुवाहाटी, गुवाहाटी से शिलोंग, शिलोंग से एक व्यू पॉइंट है लाइटलूम, वहाँ तक जाएंगे। वहाँ से शाम को Nongjrong, Nongjrong से फिर मावफनलोर। तो कुछ जगह है हम लोग घूमेंगे, आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो अगर आप लोग कभी शिलोंग जाने का सोचेंगे तो ये वीडियो देख लेने से आप लोगों को हेल्प होगा।
अभी ये जो रास्ते देख रहे हैं ये है Meghalaya की रास्ते। Meghalaya में हम लोग एंट्री कर चुके हैं और थोड़ी देर आने के बाद सरदार जी ढाबा में हम लोग रुके थे। यहाँ पर हमने लंच किए हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं यहाँ के हर एक खाना सच में बहुत ज़्यादा अच्छा बनाता है। हम लोग ने उतना हैवी नहीं लिया था, बस हमने पनीर साथ में वेज थाली लिए थे। तो खाना बहुत टेस्टी है। और आते आते हम लोग शिलोंग टाउन में आ गए हैं। ये है शिलोंग की मेन टाउन और यहाँ की हर एक घर, हर एक बिल्डिंग बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, देखने में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। शिलोंग के हर एक रास्ता जो है ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। अभी हम लोग निकल पड़े हैं लाइटलूम के लिए। लाइटलूम में एक व्यू पॉइंट है, लेकिन यारो हम लोग ने लाइटलूम आ तो चुके हैं, लेकिन हमारा बदनसीब, हाँ लाइटलूम का कोई भी व्यू हम अच्छे से नहीं देख पाए क्योंकि इतना ज़्यादा ओट्स फैला हुआ है यहाँ पर, इतना ज़्यादा ओट्स की कि यहाँ कुछ भी नहीं दिखाई दिया और बारिश था इसलिए ऐसा हुआ। नवंबर में आना अच्छा होता, हम लोग आए हैं अक्टूबर में। अक्टूबर के टाइम यहाँ पर आना ठीक नहीं होता है। अगर आप लोगों को यहाँ पर आना है तो आप लोग अप्रैल और नवंबर में आइए।
यहाँ की व्यू देखने को नहीं मिला है, लेकिन ओट्स देखने को मिल रहा है। बहुत ही ज़्यादा क्लाउडी क्लाउडी सारा और ओट्स से फैला हुआ है। अभी हम लोग पी रहे हैं लाल चाय क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है। उसके बाद यहाँ की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मैगी हम, हम दोनों माँ बेटे ने खाए थे क्योंकि आ, बहुत ही ज़्यादा ठंड है और, और वहाँ पर गर्मा गर्म बना कर देता है, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा हमें, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। ये अगर लाइटलूम आते हैं तो एक बार यहाँ की बनाया हुआ मैगी ज़रूर खाना, सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
लाइटलूम से बैक करते हुए रास्ते में आते ही ऐसा कुछ नज़ारा देखने को मिला। तो वीडियो में इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, लेकिन हम लोग खुद आँख से देखा है, सच में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और अभी हम लोग निकल पड़े हैं Nongjrong के लिए। Nongjrong व्यू पॉइंट हम लोग कल सुबह वो देखने के लिए अभी हम लोग एक home stay में जा रहे हैं। और home stay जो है वो हम पहले से ही बुकिंग किए हुए। अगर आप लोगों को भी Nongjrong की व्यू पॉइंट देखना है तो आप लोग होम, वहाँ की home stay की नंबर हम लोग हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप लोग वहाँ से लेके आप पहले से होम home stay जो है वो बुकिंग करके रख कर आप लोग वहाँ पर आ सकते हैं। सो गाइस हमारा home stay आ चुके हैं हम लोग। हम हमारे home stay का नाम है रिच home stay और यहाँ पर हम लोग आज रुकेंगे। वो जो दिखाई दे रहा है ना एक बहुत ही प्रिटी प्रिटी सा बिल्डिंग वही में हम लोग आज रुकेंगे। ये पहाड़ के ऊपर है ये थोड़ा सा मेन रास्ते से थोड़ा सा नीचे आके फिर ऊपर इस तरह से आते ही हमारा home stay जो है वो मिल जाए। और यहाँ आते ही मेरा बेटा जो है वो रेस्ट करने लगा है, थक गए हैं। अभी यहाँ पर आने के बाद ना ऐसा लग रहा है कि बहुत करीबी की कुछ रिलेटिव्स हो है ऐसा लग रहा है। कोई कहीं दूर आए हैं ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा है। यहाँ के लोग जो है ना बहुत ज़्यादा इनोसेंट है, इन लोगों का बिहेवियर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। फिर शाम हुआ, हम लोगों को पूछा कि आप लोग चाय लेंगे, फिर हम लोग ने बोला कि जी हाँ। हम लोग वो चाय में उन लोगों ने दिया था रेड टी साथ ही बटर ब्रेड। वो खाने के बाद हम लोग थोड़ा फ़ोटो वोटो ऐसे खींचा था। उसके बाद हम हम और अभी रात की नौ बज गए हैं। अभी हम लोगों का डिनर जो है वो रेडी है और यहाँ का यहाँ के खाना जो है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी है क्योंकि हम लोगों को बॉयल खाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सब कुछ थोड़ा सा ट्राइबल टाइप का खाना यहाँ पर देता है। वेरी गुड मॉर्निंग गाइस, अभी सुबह पाँच बज रहे हैं और अभी हम लोग निकल पड़े हैं व्यू पॉइंट के लिए। व्यू पॉइंट में जहाँ जहाँ की सनराइज़ होता है वहाँ हम लोग अभी जाएंगे। और यहाँ के घर जो है बहुत ज़्यादा सुंदर है। ये सारे यहाँ के home stay है, यहाँ पर आप लोग आके रुक सकते हैं, लेकिन पहले से बुक करना पड़ेगा। Nongjrong व्यू पॉइंट देखने के लिए बहुत लोग आते हैं, इसीलिए आके अगर आप लोग सोचेंगे कि जाने के बाद रूम बुकिंग करेंगे तो नहीं मिल सकते, पहले से बुक करना पड़ता है। और ये है व्यू पॉइंट, यहाँ से बहुत नीचे तक हम आप लोग जा सकते हैं, लेकिन हमारे साथ वे भी था तो हम लोग ने उतना ज़्यादा नीचे नहीं गए, लेकिन बहुत लोग जो है वो सारे नीचे चले गए हैं। यहाँ पर यहाँ से सनराइज़ होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा क्लाउडी है तो इसलिए सनराइज़ जो है वो हम लोग ने अच्छे से नहीं देख पाए। अभी नीचे का जो व्यू है वो सच में क्या ही बताओ, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही सुंदर है। एक, एक बार ज़रूर इस जगह में आप लोग आइए, Nongjrong की इस व्यू को एंजॉय कीजिए, बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा आप लोगों को लगेंगे। आप आप ज़िंदगी में अगर थोड़ा सा भी पैसा कमाते हैं ना तो इस जगह, इस ये जो हमारे असम के आसपास की जगह है, इन सारे जगह में आके थोड़ा सा देखिए, घूमिए, यहाँ की जो व्यू है सच में दिल खुश कर देते हैं। सो, यहाँ की व्यू जो है वो हम लोग ने देख लिए है। अब और हम लोग वहाँ से रूम आके ब्रेकफास्ट करके अभी भी निकल पड़े हैं यहाँ से। इस जगह को बाय बाय कर देंगे और मेकदत के साथ सबके साथ एक अच्छा सा बॉन्डिंग हो गया था तो वो लोग कहने लगे हैं कि इसे मिस करेंगे बहुत। तो अभी इस जगह को हम लोग बाय बाय करके चलेंगे शिलोंग। शिलोंग से हम लोग डाउकी चलेंगे और डाउकी की जो व्यू पॉइंट है वो सारे एंजॉय करेंगे। आप लोगों को वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में डाउकी की सारे जो नज़ारा है वो देखने को मिलेंगे।
तो आज के लिए इतना ही, bye bye, take care, safe रहिए, हेल्दी रहिए।